मंत्री मल्ला रेड्डी की जन्मदिन मनाने के लिए मल्ला रेड्डी कृषि विश्वविद्यालय मैसमागुड़ा में त्रैलोक्य मोहना चंडी यज्ञ का आयोजन किया गया। इस त्रैलोक्य मोहना चंडी होम कार्यक्रम में विधायक विवेकानंद, शाम्बीपुर विधायक राजू, सुरभिवानी देवी समेत कई अन्य नेता और परिवार के सदस्य शामिल हुए। मल्ला रेड्डी ने कहा, सीएम केसीआर ने भारी बहुमत से सरकार बनाने के लिए यज्ञ का आयोजन किया है। अपने जन्मदिन के अवसर पर उन्होंने कहा, उन्होंने अपने मेडचल निर्वाचन क्षेत्र डॉकरा समूह की सभी महिलाओं को मुफ्त स्वास्थ्य कार्ड दिए हैं। टीपीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी ने इस महीने की 17 तारीख को तुक्कुगुड़ा में आयोजित विजया भेरी सभा स्थल का निरीक्षण किया। उन्होंने व्यवस्था और अन्य मुद्दों पर नेताओं को कोई सुझाव दिए। सोनिया गांधी विजया भेरी सभा में पांच गारंटियों की घोषणा करेंगी। मीटिंग के लिए सबसे पहले रक्षा अधिकारियों से परेड ग्राउंड मांगा गया। उन्होंने कहा, बीजेपी और बीआरएस ने साजिश रचकर परेड ग्राउंड को कांग्रेस को देने से रोका। उन्होंने गच्चीबौली स्टेडियम से पूछा, लेकिन कहा खेल प्राधिकरण ने इनकार कर दिया। वे इसे यातायात की समस्या के बिना तुक्कुगुड़ा में खाली जगह पर आयोजित करना चाहते थे, लेकिन देवदाय भूमि होने के कारण अनुमति नहीं दी गई। रेवंत रेड्डी ने अपना गुस्सा व्यक्त करते हुए कहा, यदि कांग्रेस की बैठक हुई तो बीआरएस का पतन निश्चित है और उन्होंने भगवान को अनुमति मिलने से रोक दिया। हालांकि तुक्कुगुड़ा के किसान आगे आए और कांग्रेस को जमीन दे दी। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता डॉक्टर नागम जनार्दन रेड्डी सीएम केसीआर की उस टिप्पणी से नाराज है जिसमें उन्होंने कहा उनके अपने जिले के नेताओं ने पालमूरू रंगारेड्डी परियोजना का अवरुद्ध कर दिया है। उन्होंने घोषणा की, यदि वे इस परियोजना में बाधक साबित हुए तो वे राजनीतिक संन्यास ले लेंगे। उन्होंने केसीआर को चुनौती दी, अगर वह इसे साबित नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। यदि यह जारी रहा तो उन्होंने केसीआर के खिलाफ प्रचार करने की कसम खाई। जहां वह चुनाव लड़ रहे हैं, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में केस दायर करने वाले नेताओं ने आलोचना की।
ये पालमूर रंगारेड्डी जो प्रोजेक्ट ये मैंने 16 तारीख को केसीआर जाके इनाग्रेशन कर दूं बोल के वहाँ प्रोग्राम रख रहे हैं, एक पब्लिक मीटिंग रख रहे हैं, पब्लिक के पैसे से खर्च करके गवर्नमेंट के खजाने से निकाल के वो पैसे से पब्लिक मीटिंग रख रहे हैं। वो खा वो उसका काम ही ख़त्म नहीं हुआ। पूरा आठ मोटर है जहाँ you know inauguration कर रहे हैं, वहाँ एक मोटर ड्राई रन चल रहा है, वो भी वेटरन भी नहीं हुआ और कैनाल भी पूरा तैयार नहीं है वहाँ तक वहाँ पानी पहुँचने को भी। अब ये, ये, ये दीवानापन क्यों कर रहे हैं उन्होंने? खाली सोनिया गांधी जी 16 तारीख को यहाँ आ रहे हैं, कांग्रेस का यहाँ सीडब्ल्यूसी मीटिंग है, वो उसका पब्लिसिटी होता। नेक्स्ट डे बहुत बड़ा मीटिंग हम यहाँ हैदराबाद में रख रहे हैं। उसके वास्ते वो घर के उन्होंने पब्लिक पैसे से उन्होंने आज मीटिंग रख के उनका उनका पा, उनके पार्टी के उनका प्रचार करने के वास्ते कोशिश कर रहे हैं।
करीमनगर की पूर्व जिला परिषद अध्यक्ष और बीजेपी नेता तुला उमा ने कहा, सीएम केसीआर ने राज्य को पिछड़ा बना दिया है। राज्य के सभी वर्गों के लोगों को धोखा दिया गया। वेमुलवाड़ा से उनका पुराना नाता है। वे सभी चुनाव लड़ना चाहते हैं क्योंकि कुरुमा सामाजिक समूह भी बड़ा निर्वाचन क्षेत्र है। विकास राज्य में कहीं से भी जीतने की क्षमता रखते हैं। मंत्री केटीआर ने राज्य सचिवालय में इस महीने की 16 तारीख को होने वाले पालमूरू रंगारेड्डी परियोजना के उद्घाटन समारोह की तैयारियों की समीक्षा की। इस बैठक में महबूबनगर और रंगारेड्डी जिलों के मंत्री निरंजन रेड्डी, श्रीनिवास गौड़, सबिता इंदिरा रेड्डी, सत्यवती राठौड़, विभिन्न विभागों के प्रमुख और पूर्व जिला कलेक्टर ने भाग लिया। मंत्री केटीआर ने कहा, यह पालमुरु रंगारेड्डी परियोजना पालमुरु जिले को हरा भरा बनाएगी। हर साल ऐसी स्थिति होती थी, पालमुरु के लाखों लोग पलायन कर जाते थे, लेकिन आज हम लाखों एकड़ को सिंचित करने की परियोजना का उद्घाटन कर रहे हैं। पालमुरु के अलावा रंगारेड्डी जिले की जमीनों को भी पानी उपलब्ध कराया जाएगा। telangana सरकार ने गोदावरी में कालेश्वरम और कृष्णा में पालमुरु रंगारेड्डी जैसी परियोजनाएं बनाई है। अगर सीताराम परियोजना भी पूरा हो जाती है तो telangana सिंचाई क्षेत्र की परियोजनाएं संतृप्तता स्तर पर पूरी हो जाएंगी। केसीआर के नेतृत्व में बनी परियोजनाओं को देखकर telangana राज्य को न केवल telangana के बच्चे के रूप में बल्कि भारत के नागरिक के रूप में भी गर्व होगा। मंत्री एर्राबेल्ली दयाकर राव ने उप्पल में अधीक्षक इंजीनियरिंग कार्यालय के सतर्कता और गुणवत्ता नियंत्रण विभागों के कार्यालयों का उद्घाटन किया। वर्तमान में दो सौ सैंतीस कार्यालय हैं। पंचायत राज अधिकारी ने कहा, पुनर्गठन की दिशा में अगले चार दिनों में सत्तासी नए कार्यालय शुरू किए जाएंगे ताकि वे राज्य भर के लोगों के लिए सुलभ हो। कहा जा रहा है, अधिकारियों को प्रमोशन देकर चौहत्तर नए पद भरे जा रहे हैं। मुख्यमंत्री केसीआर ने निर्देश में मिशन भागीरथ इंजीनियरिंग विभाग और पंचायत राज विभाग के अधिकारियों के समन्वय से गांव का विकास सफल रहा है। ग्रामीण विकास पंचायत राज्य मंत्री एर्राबेल्ली दयाकर राव ने कहा, telangana राज्य चार वर्षों में देश में कोई भी पुरस्कार प्राप्त करने वाला नंबर एक राज्य है। मंत्री निरंजन रेड्डी ने कहा, राज्य में यूरिया की कोई कमी नहीं है और किसानों को चिंता करने की जरूरत नहीं। उन्होंने चेतावनी दी, यदि कृत्रिम अभाव पैदा किया गया तो कार्रवाई की जाएगी। मंत्री निरंजन रेड्डी ने कहा, इस मानसून सीजन के लिए नौ दशमलव चौदह लाख मीट्रिक टन यूरिया आवंटित किया जाएगा। अब तक सात दशमलव अठहत्तर लाख मीट्रिक टन यूरिया की आपूर्ति की जाएगी। इकतीस मार्च तक दो दशमलव पंद्रह लाख मीट्रिक टन यूरिया का अग्रिम स्टॉक है। इस सीजन में अब तक कुल नौ दशमलव तिरानवे लाख मीट्रिक टन यूरिया उपलब्ध कराया गया है। राज्य में मौजूदा स्टॉक दो दशमलव पचास लाख मीट्रिक टन है और इस साल मानसून में देरी के कारण खेती का रकबा दस लाख एकड़ कम हो गया है। हम जानते ही है सत्रह सितंबर को telangana राज्य मुक्ति दिवस है और इस बार इसी की जोर शोर से मनाने के चक्कर में राजनीतिक पार्टियों में घमासान मचा है। telangana विधानसभा चुनाव तीन महीने बाद होने वाले हैं और दूसरी ओर जैसे जैसे मुक्ति दिवस नज़दीक आ रहा है, संबंधित पार्टियां उस तारीख पर अपनी ताकत दिखाने के लिए कमर कस रही है। इसके चलते राज्य की राजनीति नित नए मोड़ लेती दिख रही है। आइए यहाँ देखते हैं इससे जुड़ी ये रिपोर्ट।
कांग्रेस ने भाजपा और बीआरएस पर 17 सितंबर को telangana राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर परेड ग्राउंड में उसकी प्रस्तावित सार्वजनिक बैठक को बाधित करने की कोशिश करने का आरोप लगाया है, जिसमें सोनिया गांधी के भाग लेने की उम्मीद है। इस बीच भाजपा ने भी हैदराबाद मुक्ति दिवस के उपलक्ष्य में उसी दिन उस स्थान पर एक कार्यक्रम आयोजित करने की अनुमति मांगी है। telangana प्रदेश कांग्रेस कमेटी टीपीसीसी ने दावा किया कि वे हैदराबाद में कांग्रेस कार्य समिति सीडब्ल्यूसी की बैठक के हिस्से के रूप में परेड ग्राउंड में एक सार्वजनिक बैठक आयोजित करने की अनुमति मांगने की पहल उन्होंने की थी, इसलिए यह उन्हें मिलना चाहिए। कांग्रेस एमएलसी जीवन रेड्डी ने कहा, हमने तीन दिन पहले अनुमति के लिए आवेदन किया था और सार्वजनिक बैठक की योजना बनाने के लिए मैदान का दौरा भी किया था। अब बीजेपी का कहना है कि वह उसी दिन उसी स्थान पर हैदराबाद मुक्ति दिवस का आयोजन करेगी। हमें अनुमति दी जानी चाहिए क्योंकि हमने पहले आवेदन किया था। इस बीच टीपीसीसी अध्यक्ष ए रेवंत रेड्डी ने भाजपा और बीआरएस पर परेड ग्राउंड में कार्यक्रम आयोजित करने की अनुमति नहीं देकर कांग्रेस की सार्वजनिक बैठक को बाधित करने की कोशिश करने का आरोप लगाया है। सीडब्ल्यूसी की तैयारी बैठक में बोलते हुए रेवंत ने आरोप लगाया कि केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कांग्रेस के खिलाफ साजिश रच रही है। टीपीसीसी ने कहा कि पार्टी ने अपनी सार्वजनिक बैठक के लिए दूसरे विकल्प के रूप में एलबी स्टेडियम को भी चुना है। रेवंत ने कहा, दोनों सरकारों का अनुमति के बावजूद कांग्रेस ने सार्वजनिक बैठक आयोजित करने का संकल्प लिया है और इसे किसी भी परिस्थिति में स्थगित नहीं किया जाएगा। टीपीसीसी प्रमुख ने कहा कि वे लगभग 10 लाख लोगों के साथ सार्वजनिक बैठक करेंगे और एआईसीसी की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने पांच गारंटी की घोषणा की है। इस बीच टीपीसीसी के कार्यकारी अध्यक्ष बी महेश कुमार गौड़ ने कहा कि सीडब्ल्यूसी की बैठक 16 और 17 सितंबर को होगी और सार्वजनिक बैठक 17 सितंबर की शाम को होगी। वहीं दूसरी ओर भाजपा नेताओं को उम्मीद है कि इस महीने की 17 तारीख को telangana मुक्ति दिवस को भव्यता के साथ आयोजित किया जाएगा और इससे राजनीतिक लाभ भी हासिल किया जाएगा। केंद्र की सत्ता पर काबिज बीजेपी नेताओं ने केंद्र सरकार के तत्वावधान में पिछले साल आधिकारिक तौर पर telangana मुक्ति दिवस समारोह का आयोजन किया था। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पिछले साल telangana मुक्ति दिवस समारोह के दौरान राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। केंद्र सरकार को उम्मीद है कि इस साल भी यही परंपरा जारी रहेगी। चूंकि यह चुनावी साल है, इसलिए इस बार telangana मुक्ति दिवस को सार्वजनिक करने की योजना बनाई जा रही है। 17 सितंबर को परेड ग्राउंड में होने वाली इस बैठक में केंद्र सरकार के नेताओं को किसे लाया जाए, इस पर चर्चा हो रही है।
हालांकि देखा जाए तो रेवंत रेड्डी ने स्वयं सभा स्थल का निरीक्षण किया। कांग्रेस पार्टी उस वक्त हैरान रह गई जब केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने अचानक कहा कि telangana मुक्ति समारोह केंद्र सरकार के नेतृत्व में परेड ग्राउंड में ही आयोजित किया जाएगा। कांग्रेस मांग कर रही है कि परेड ग्राउंड उन्हें आवंटित किया जाए क्योंकि उन्हें पहले पत्र लिखकर बैठक करने की अनुमति मांगी थी। कुल मिलाकर हैदराबाद परेड ग्राउंड के मंच से चुनावी कमी पूरी करने की उम्मीद कर रही कांग्रेस पार्टी के सामने ऐसी स्थिति आ गई है कि उसे कार्यक्रम स्थल बदलना पड़ा है। वही देखना होगा कि पहले ही डील कर चुकी भाजपा को आधिकारिक तौर पर telangana मुक्ति दिवस का आयोजन करने से कितना लाभ मिलेगा। साथ ही यह देखना भी दिलचस्प होगा कि जो राजनीतिक पार्टियां सभा स्थल के लिए एक दूसरे पर इस कदर छींटाकशी कर रही है, आरोप प्रत्यारोप लगा रही है, वे चुनाव जीतने की मंशा से आगे क्या कुछ करती है और इससे उन्हें कितना लाभ मिलता है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने छात्रों में प्रतिस्पर्धात्मक बढ़ाने और देश की आर्थिक स्थिति के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए यू जीनियस के नाम से क्विज प्रतियोगिता का आयोजन किया। यह आरटीसी कला भवन बागलिंगमपल्ली हैदराबाद में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में शहर के कई स्कूलों से बड़ी संख्या में छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया। छात्रों के कौशल को निखारने के लिए देश भर में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के तत्वावधान में ये प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती है। उन्होंने कहा, विजेता टीम जल्द ही मुंबई में होने वाली राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भाग लेगी। विजेता टीम को एक लाख रुपए नगद पुरस्कार के साथ मोमेंटो दिया जाएगा। राजीव गांधी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय बासर का छठा स्नातक समारोह हैदराबाद के ब्रह्मा कुमारी सभागार में आयोजित किया गया। कुलपति प्रोफेसर वेंकटरमन के स्नातक समारोह में मुख्य अतिथि विश्रांत आईएएस सुब्रमण्यम, पूर्व सचिव उच्च शिक्षा विभाग एमएचआरडी और विशेष अतिथि उपस्थित थे। उत्कृष्ट योग्यता दिखाने वाले छात्रों को 11 स्वर्ण योजनाएं प्रदान की गई। 160 विद्यार्थियों को उपलब्धियां प्रदान की गई। कौशल विकास घोटाला मामले में आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू को सीआईडी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। कौशल विकास घोटाले मामले में पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू को नंदाल में ठहरे थे और पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। वहां से वे विजयवाड़ा जा रहे थे। पुलिस ने नंदाल में ठहरे चंद्रबाबू को गिरफ्तार किया। मेडिकल जांच के बाद उन्होंने सड़क मार्ग से विजयवाड़ा ले जाया गया। चंद्रबाबू अपनी गिरफ्तारी को लेकर पुलिस से नाराज है। बाबू ने पुलिस से सवाल किया, वे बिना एफआईआर दर्ज किए और नोटिस दिए उन्हें कैसे गिरफ्तार कर सकते हैं। उन्होंने अपना गुस्सा जाहिर करते हुए कहा, वे उनके खिलाफ मामला दर्ज कर रहे हैं क्योंकि कुछ हुआ है, पर यह संविधान के आधार पर नहीं किया जा रहा है, जो कि सर्वोपरि है। आंध्र प्रदेश सीआईडी ने कहा, कौशल विकास घोटाला मामले में मुख्य आरोपी चंद्रबाबू नायडू को गिरफ्तार कर लिया गया है। चंद्रबाबू नायडू की गिरफ्तारी सीआईडी के अतिरिक्त महानिदेशक संजय ने विजयवाड़ा जाने की घटनाओं के बारे में जानकारी दी और कहा, उन्हें क्यों गिरफ्तार करना पड़ा। डीजी संजय ने कहा, चंद्रबाबू को कल सुबह छह बजे नंदाल में गिरफ्तार किया गया। वह स्किल डेवलपमेंट घोटाले के मुख्य आरोपी है। इस घोटाले में मुख्य साजिशकर्ता अंतिम लाभार्थी भी चंद्रबाबू ही है। डीजी संजय ने कहा, इन्हें इसलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि जांच में पता चला चंद्रबाबू ही मुख्य आरोपी है।
टीडीपी नेता चंद्रबाबू नायडू की गिरफ्तारी को लेकर टीडीपी कार्यकर्ताओं ने कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन किया। इसके तहत टीडीपी नेताओं ने मुशीराबाद निर्वाचन क्षेत्र में सीएम जगनमोहन रेड्डी का प्रतीकात्मक पुतला जलाया।
पूर्व सीएम चंद्रबाबू को स्किल डेवलपमेंट मामले में कल सुबह छह बजे नंदाल में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। टीडीपी बिल्डर प्रवीण कुमार ने हैदराबाद के दोमलगुड़ा में टीडीपी कार्यालय के पास सीएम जगन का प्रतीकात्मक पुतला जलाकर चंद्रबाबू नायडू की गिरफ्तारी का विरोध किया। प्रवीण कुमार ने टिप्पणी की, चंद्रबाबू की गिरफ्तारी दुष्टतापूर्ण और अत्याचारपूर्ण है। मुख्यमंत्री जगन का बदले की राजनीति कर रहे हैं।
आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू को गिरफ्तारी के विरोध में telangana टीडीपी नेताओं ने कुकटपल्ली में जेएनटीयू चौराहे के पास धरना दिया। टीडीपी कार्यकर्ताओं ने सड़क पर विरोध प्रदर्शन किया।
पुलिस ने टीडीपी नेताओं को एपी सीएम वाईएस जगनमोहन रेड्डी का प्रतीकात्मक पुतला जलाने की कोशिश करने से रोका तो टीडीपी नेताओं के बीच पुलिस से बहस हो गई। टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू को आज सुबह छह बजे नंदाला में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। चंद्रबाबू को स्किल डेवलपमेंट मामले में हिरासत में लिया गया है और सड़क मार्ग से विजयवाड़ा ले जाया गया। अपने नेता की गिरफ्तारी के मद्देनजर टीडीपी कार्यकर्ताओं ने हर जगह आंदोलन कार्यक्रम आयोजित किए हैं। telangana टीडीपी नेताओं ने कुकटपल्ली में जेएनटी चौराहे पर धरना दिया। टीडीपी कार्यकर्ताओं ने सड़क पर विरोध प्रदर्शन किया। पुलिस ने टीडीपी नेताओं को एपी सीएम वाईएस जगनमोहन रेड्डी का प्रतीकात्मक पुतला जलाने की कोशिश करने से रोका तो टीडीपी नेताओं के बीच पुलिस से बहस हो गई। पुलिस प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार कर रही है।
महेश्वरम विधानसभा क्षेत्र के तुक्कुगुड़ा नगर पालिका में तनाव की स्थिति है। स्थानीय लोगों को डबल बेडरूम देने के लिए बीजेपी के नेतृत्व में धरना दिया जा रहा है।
बड़ी संख्या में स्थानीय भाजपा कार्यकर्ताओं ने सड़क पर विरोध प्रदर्शन करते हुए मांग की, डबल बेडरूम स्थानीय लोगों को दिया जाना चाहिए और मजलिस ओल्ड सिटी लोगों ने नहीं दिया जाना चाहिए। तुक्कुगुड़ा में स्थानीय लोगों ने विरोध किया। गरीबों के लिए घर का सपना साकार करने की बात कहने वाले सीएम केसीआर डबल बेडरूम उन्हें नहीं दे रहे। श्रीशैलम राष्ट्रीय राजमार्ग अवरुद्ध कर दिया गया। बड़े पैमाने पर पुलिस तैनात की गई और अवैध गिरफ्तारियां की गई। विरोध का समर्थन करने वाले भाजपा प्रदेश प्रवक्ता वीरेंद्र गौड़, एंडला श्रीराम यादव और भाजपा रंगारेड्डी जिला अध्यक्ष बोक्का नरसिम्हा रेड्डी को पुलिस स्टेशन ले जाया गया। telangana शासन में वे डबल बेडरूम या डबल बेडरूम की आड़ में पैसा खर्च कर रहे हैं, लेकिन उनका आरोप है किसी भी गरीब को डबल बेडरूम नहीं दिया गया है। आरोप है रिश्वत लेकर स्थानीय लोगों को बनाए गए डबल बेडरूम भी नहीं दिए जाते।
हैदराबाद ओयू में कांस्टेबल अभ्यर्थियों का अनोखा विरोध प्रदर्शन किया गया।
जियो नंबर 46 में संशोधन की मांग को लेकर ग्रामीण कांस्टेबल अभ्यर्थियों ने केसीआर और केटीआर की तस्वीर पर दुग्धाभिषेक कर अपना विरोध जताया।
एपी में पिछली टीडीपी सरकार के दौरान हुए कौशल विकास निगम घोटाला मामले में सीआईडी द्वारा पूर्व सीएम और टीडीपी नेता चंद्रबाबू की गिरफ्तारी की सीपीआई ने निंदा की है। सीपीआई के राष्ट्रीय सचिव डॉक्टर के नारायण ने चंद्रबाबू की गिरफ्तारी को वाईकांपा अराजकता की परिकाष्ठा बताते हुए इसकी आलोचना की।
राज्य सचिव रामकृष्ण ने भी नंदाला में चंद्रबाबू की गिरफ्तारी के दौरान हुए घटनाक्रम पर गुस्सा जताया।
सीपीआई के राष्ट्रीय नेता नारायण ने आलोचना करते हुए कहा, चौदह साल तक मुख्यमंत्री रहे चंद्रबाबू जैसे व्यक्ति को बिना कोई सबूत दिखाए गिरफ्तार करना वाईसीपी के दृष्टि शासन का दर्पण है। वाईसीपी शासन में दो तरह का शासन है, इनमें से एक रिवर्स टेंडरिंग और दूसरा है रिवेंज। उन्होंने कहा, प्रशासन को लोकतंत्र से अलग रखना बुराई है।
केंद्रीय मंत्री और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष किशन रेड्डी ने कहा, यह दुर्भाग्यपूर्ण है, telangana 17 सितंबर को राज्य के मुक्ति दिवस को आधिकारिक तौर पर नहीं मना रहा है। उन्होंने यह जानने की मांग की, बीआरएस सरकार मुक्ति दिवस क्यों नहीं मना रही है।
उन्होंने आरोप लगाया, केसीआर सरकार मजलिस पार्टी को संतुष्ट करने के लिए उत्सव का आयोजन नहीं कर रही है। किशन रेड्डी ने कहा, भाजपा आधिकारिक तौर पर मुक्ति समारोह आयोजित करने के लिए 25 वर्षों से संघर्ष कर रही है। इस मामले में समझौता का कोई मतलब नहीं है। अगर 75 साल पहले सरदार वल्लभ भाई पटेल ने telangana में तिरंगा फहराया था तो पिछले साल केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के नेतृत्व में जश्न मनाया गया था। खुलासा हुआ है, राज्य में बीजेपी की सत्ता में आने पर मुक्ति दिवस का आधिकारिक और भव्य आयोजन किया जाएगा।
telangana में विधानसभा चुनाव की गहमा-गहमी शुरू हो गई है। सत्ताधारी दल समेत विपक्षी दलों का ध्यान आगामी चुनाव पर केंद्रित हो गया है।
इसी पृष्ठभूमि में नेता मुख्य रूप से पार्टी में शामिल होने में लगे हुए हैं। telangana में सत्ता हासिल करने का लक्ष्य लेकर चल रही बीजेपी में बड़े पैमाने पर लोग शामिल हो रहे हैं।
एलबी नगर प्रजा चैतन्य यात्रा के दूसरे दिन चैतन्यपुरी मंडल में यनमाला रामा रेड्डी के नेतृत्व में मंडल की सभा कॉलोनियों में जक्कीगिड़ी प्रभाकर रेड्डी पदयात्रा निकाली गई।
पदयात्रा के दौरान उन्होंने लोगों से रूबरू होते हुए समस्याओं की जानकारी ली और समाधान करने का भरोसा दिया।
telangana हाई कोर्ट ने पूर्व मंत्री वाई एस विवेकानंद रेड्डी की हत्या के मामले में आरोपी सुनील यादव को एस्कॉर्ट जमानत दे दी है। telangana हाई कोर्ट से पिता के अंतिम संस्कार में शामिल होने की इजाज़त मिली। उन्हें 9, 10, 17 और 18 सितंबर तक जमानत मंजूर की गई। सुरक्षाकर्मियों की और वाहन का खर्च याचिकाकर्ता द्वारा वहन किया जाएगा। फिलहाल नियमित जमानत याचिका पर फैसला टल गया।
पूर्व मंत्री वाई एस विवेकानंद रेड्डी की हत्या के मामले में आरोपी सुनील यादव को एस्कॉर्ट जमानत दे दी है। उन्हें अपने पिता के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए चार दिनों के लिए कड़प्पा जिले के पुलिवेंदुलु जाने की अनुमति दी गई है। इस महीने की 9 और 10 तारीख को 17 और 18 तारीख को पारंपरिक अनुष्ठानों में भाग लेने के लिए उन्हें जमानत दी गई है। चंचलगुड़ा जेल अधिकारियों को याचिकाकर्ता को तीन सुरक्षाकर्मियों और वाहन के साथ पुलिवेंदुला भेजने का निर्देश दिया गया। यह कहा गया है, यह लागत याचिकाकर्ता द्वारा वहन की जानी चाहिए। यह स्पष्ट कर दिया गया है, याचिकाकर्ता जमानत अवधि के दौरान किसी भी आपराधिक गतिविधियों में भाग नहीं लेगा और दी गई अवधि की समाप्ति के बाद चंचलगुड़ा जेल में आत्मसमर्पण करेगा।
न्यायाधीश जस्टिस के लक्ष्मण ने शुक्रवार को अंतरिम आदेश जारी किया। सुनील यादव की ओर से दायर नियमित जमानत याचिका पर उनके वकील नयन कुमार ने दलीलें सुनी। उनके मुवक्किल द्वारा किसी भी गवाह को प्रभावित नहीं किया जाएगा। नरेड्डी, सुनीता रेड्डी और सीएम जगन एक ही परिवार के सदस्य हैं। उन्होंने एपी में चुनाव पूरा होने तक एक दूसरे का सहयोग किया। आरोप है, चुनाव जीतने के बाद जगन ने विवेका की हत्या पर सहानुभूति जताते हुए केस को सीबीआई को सौंपने की याचिका वापस ले ली। जगन, अविनाश रेड्डी, भास्कर रेड्डी और सुनीता रेड्डी सभी एक हैं। हत्या के बाद कई दिनों तक उन्होंने एक दूसरे की आलोचना नहीं की। उसने दावा किया, उसे हत्या के बारे में कुछ भी नहीं पता। वह दो साल से जेल में है। गूगल टेकआउट के अलावा उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है। अगर उन्हें जमानत दी गई तो वह आंध्र प्रदेश नहीं जाएंगे। वह हैदराबाद में अपनी आजीविका का ख्याल रखेंगे। सीबीआई और सुनीता रेड्डी के वकीलों ने कहा, वॉचमैन रंगन्ना ने हत्या के स्थान पर अन्य आरोपियों के साथ साथ याचिकाकर्ता भी स्पष्ट रूप से पहचान की। जमानत याचिका में बुनियादी साक्ष्य है या नहीं, इसके अलावा अन्य बातों पर ध्यान नहीं दिया जाना चाहिए। उन्होंने याद दिलाया, इसी पीठ ने भास्कर रेड्डी और उदय कुमार रेड्डी की जमानत याचिकाओं पर यही स्पष्ट किया था। अदालत ने दलीलें दर्ज करते हुए सुनील को एस्कॉर्ट जमानत दे दी। इसमें कहा गया, वह नियमित जमानत याचिका पर फैसला सुरक्षित रख रहा है। विवेका हत्याकांड के आरोपी सुनील यादव को अंतरिम जमानत मिल गई। सुनील यादव के पिता कृष्णैया का निधन हो गया। सुनील यादव ने अपने पिता के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए कोर्ट से इजाजत मांगी थी। ट्रायल कोर्ट ने सुनील यादव को अंतरिम जमानत दे दी। telangana हाई कोर्ट ने सुनील यादव को इस महीने की 9 और 10 तारीख और इस महीने की 17 और 18 तारीख को एस्कॉर्ट की जमानत मदद से पुलिवेंदुला जाने की इजाज़त दे दी है। हालांकि सुनील यादव की पूर्ण जमानत देने की याचिका पर दलीलें सुनने के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया। तेलुगु राज्यों में कई कोनों से चल रहे पूर्व मंत्री वाई एस विवेकानंद रेड्डी हत्याकांड मामले में telangana हाई कोर्ट ने शुक्रवार को आरोपी सुनील यादव को अंतरिम जमानत दे दी। चूंकि सुनील यादव के पिता कृष्णैया की बीमारी से मृत्यु हो गई, इसलिए सुनील यादव ने उच्च न्यायालय से अपने पिता के अंतिम संस्कार के लिए दो सप्ताह की अंतरिम जमानत देने का अनुरोध किया। याचिका पर सुनवाई करने वाली अदालत ने शनिवार, रविवार और फिर इसी महीने की सत्रह और अठारह तारीख को दो एस्कॉर्ट कर्मियों और एक वाहन के साथ पुलिवेंदुला जाने की अनुमति दी। बाद में यह स्पष्ट किया गया, सुनील यादव को वाहन और एस्कॉर्ट स्टाफ का खर्च वहन करना चाहिए। रिमांड कैदी सुनील यादव ने साफ कर दिया है, अंतरिम जमानत की अवधि खत्म होने के बाद वह कोर्ट में सरेंडर करेंगे। चंचलगुड़ा जेल में रिमांड कैदी है। दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद हाई कोर्ट ने सुनील यादव की जमानत याचिका पर फैसला सुरक्षित लिया।
पूर्व मंत्री वाई एस विवेका हत्याकांड में एक और अपडेट आया है। इस मामले में गिरफ्तार किए गए वाई एस भास्कर रेड्डी ने जमानत के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाया और अदालत ने उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी। इस मामले ने एक और मोड़ ले लिया है। भास्कर रेड्डी ने जमानत पाने की कोशिश की, लेकिन शुक्रवार को सीबीआई कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज कर दी। कोर्ट सुनीता और सीबीआई की दलीलों से सहमत हुई। इस मामले में फैसला गुण दोष के आधार पर है। अदालत ने स्पष्ट किया, वाई एस भास्कर रेड्डी को जमानत नहीं दी जा सकती क्योंकि मामला गंभीर चरण में है। सीबीआई ने आरोप लगाया है, भास्कर रेड्डी विवेका की हत्या की साजिश में मुख्य आरोपी है। सीबीआई ने स्पष्ट किया है, वाई एस अविनाश रेड्डी आठवें आरोपी है और वाई एस भास्कर रेड्डी, जिन्हें पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है, विवेका हत्याकांड में सातवें आरोपी है। ये जानकारियां भास्कर रेड्डी की जमानत याचिका पर सीबीआई द्वारा दाखिल जवाब में सामने आई। गंगा रेड्डी, सुनील यादव, उमाशंकर रेड्डी और दस्तगिरी ने हत्या की योजना को अंजाम दिया। सीबीआई ने आरोप लगाया, भास्कर रेड्डी, अविनाश रेड्डी, शिवशंकर रेड्डी और उदय कुमार रेड्डी ने सबूतों को नष्ट करने की साजिश रची और माना विवेका की मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई थी।
बीजेपी प्रभारी एंडेला श्रीरामुलु यादव इस बात से नाराज है, सीएम केसीआर अपने वादे पूरे नहीं कर सके। दूसरे दिन महेश्वरम निर्वाचन क्षेत्र के आरकेपुरम डिवीजन में एंडेला श्रीरामुलु पदयात्रा आयोजित की गई।
पदयात्रा के दौरान भाजपा के प्रधानमंत्री मोदी के नौ साल के शासन को समझाया गया। पदयात्रा में प्रदेश कार्य समिति सदस्य धीरज रेड्डी, पिट्टा उपेंद्र रेड्डी, भाजयुमो नेताओं सहित बड़ी संख्या में महिला मोर्चा की नेता शामिल हुई।
ग्रेटर हैदराबाद में कई जगहों पर बारिश हुई है। कई कॉलोनियों में झुग्गियां में रहने वाले लोग निचले इलाकों में पहले से ही भरे बाढ़ के पानी से पीड़ित है। Tarnaka, Secunderabad, Uppal, Nagole, LB Nagar, Hayath Nagar, Dilsukh Nagar, Liberty Panjagutta, Banjara Hills, Jubilee Hills, Hitech City, Rayadurgam, Madhapur, Afzalgunj में भारी बारिश हो रही है।
दूसरी ओर संगारेड्डी और पटानचेरू इलाके में बारिश हो रही है। ग्रेटर हैदराबाद में बारिश के कारण बाढ़ का पानी निचले इलाकों तक पहुंच गया है। दोनों जलाशय जल भराव से लबालब है। ऑफिस से घर जाने वाले कर्मचारियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दूसरी ओर कई जगहों पर ट्रैफिक जाम भी लगा हुआ रहा। वाहन चालकों को काफ़ी परेशानी हुई।